हिटलर के नंबर दो और लुप्ट वाफ़े के प्रमुक हर्मन गोईरिंग का एक भाई था जिसका नाम अलबर्ट गोईरिंग था अलबर्ट कटर प्रति नाजी थे अलबर्ट ने सासन का तिरसकार किया उन्होंने विशेश रूप से यहुदी लोगों के साथ किये गए बेवार का बिरोज किया अलबर्ट अपने भाई की इस्तिती का उपयोग यहुदीयों को बचाने में मदद करने के लिए मुसीबत से बाहर निकलने के लिए करेंगे वह सिवरों या गेटों में एक परिवहन ट्रक चलाएगा और काम के लिए कई लोगों को देने की मांग करेगा जब उसे प्रतिरोर मिला तो वह कहेगा क्या आप जानते हैं कि मेरा भाई कौन है फिर वह उन्हें सुच्छित अस्थान पर ले जाएगा और उन्हें छोड़ देगा उन्होंने ऐसी कई चीजों की यहुदीयों को लगबग निश्चित रूप से बचाया पाटी की अवहलना की अपने भाई की अवहलना की फिच से अपने भाई के राजनीतिक प्रभाव का उपयोग नाजी उद्यसों को पटरी से उतारने के लिए किया यूद के अंत में अलवर्ट को पकर लिया जाता है और मारा जाएगा क्योंकि निश्चित रूप से गोईरिंग का भाई हो सकता है